आए हुए सभी लोगों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए, बोलो हिंदुस्तान। आवाज नहीं आ रही है, हिंदुस्तान। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि आज सारे हिंदुस्तान के लोग एक साथ इकट्ठे हुए हैं और आज वाकई धमाल होने वाला है। और कारगिल दिवस के अवसर पर आज पूरा हिंदुस्तान यहां जुड़ा हुआ है। पूरे हिंदुस्तान, पूरी दुनिया से लोग यहां पर आए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ जी, रेडी? हिंदुस्तान। आवाज नहीं आ रही यहां तक यार, हाथ ऊपर करके हिंदुस्तान, हिंदुस्तान। तो चलिए जी, जिसका इंतजार 22 सालों से था वो अरे तालियां रुकनी नहीं चाहिए। आइए अनिल जी, आइए आइए आइए। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात। हमारा नहीं, अनिल शर्मा जी का यार, वही तो। क्या बात है
जी, वाह वाह वाह, आप बोलते हो तो लगता है कि दुनिया बोल रही है, जमाना बोल रहा है।
क्या बात है। जोरदार ताली होनी चाहिए अनिल शर्मा जी के लिए, जोरदार तालियां।
हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। और, अ, मैं बहुत ही खुश हूँ कि ये, अ, मकाम आया 22 सालों के बाद। और सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आज, अ, कारगिल दिवस है, उन शहीदों को मैं श्रद्धांजलि देना चाहता हूँ और उनके परिवारों को मैं नमन करना चाहता हूँ और, अ, उनको ही आज का ये ट्रेलर समर्पित है। तो जी अच्छा है, किसी ने तो ताली बजाई, चलो कोई बात अच्छी है क्योंकि अच्छी बात थी। तो मैं सबसे पहले, अ, धन्यवाद देना चाहूँगा शारिक पटेल साहब का, जी का। अ, जब मैं इन्हें कथा कहानी सुनाने गया तो 2 मिनट में और इ-, इन्होंने और पुनीत जी ने कहानी ओके की। और उसके बाद हमारे boss Sunny sir, one and the only one. मैं अक्सर डिस्कस करता हूँ इनके बारे में कि जब भी कोई एक्शन सीन आता है सनी सर करते हैं, तो आज भी जैसे एक ट्रेलर का एक एक्शन सीन था हैमर वाला, तो मैं डिस्कस कर रहा था। जब आप देखेंगे तो आप खुद भी सोचना कि पूरी टीम हमारी बैठी हुई थी 10-15 लोगों की। मैंने कहा ये सीन जो सनी सर ने किया है इसकी जगह और भी हमारे बड़े प्रिय बड़े-बड़े हीरोज़ हैं, अगर वो करते तो कैसा लगता। सबने बोला अच्छा लगता, बहुत अच्छा लगता। बड़े-बड़े हीरो मुंबई के, साउथ के जो बहुत बड़े-बड़े हीरो करते, लेकिन जो सनी सर लग रहे हैं वो कोई नहीं लगता।
क्या बात है, गिव बिग हैंड, जोरदार तालियां।
तो ये है सनी सर का कमाल। तो उनका जब उनको कहानी सुनाई तो बस उनका यही कहना था कि शर्मा जी हम क्यों बना रहे हैं गदर 2, क्यों बना रहे हैं गदर 1, इतनी बड़ी लेगेसी। मैंने कहा सर सारा भारत चाहता है क्योंकि भारत का इमोशन है, तो बहुत, अ, पूरे हिंदुस्तान चाहता है कि गदर 2 बने। तो सर हमें लोगों की तो सुननी चाहिए, तो लोगों की बात सुनकर ये रा-, राज़ी हुए और बोले कहानी सुनाओ। तो कहानी सुनी तो उनकी आंखों में एक नन्हा सा आंसू आया जो मुझे दिख जाता है, समझ आ जाता है कि सनी सर की आंखों में आंसू आ गया, नहीं हाँ हो गई। तो बस वहाँ से ये यात्रा शुरू हुई। फिर हमारी सकीना जी आई, जो कि मुझे इनका समझ ही नहीं आता ये इतनी सुंदर लगती क्यों है, इनका रूप बढ़ता ही जा रहा है, कुछ प्रॉब्लम नहीं समझ आ रही मुझे।
ओहो,
जब देखता हूँ हर दिन ये समय उम्र बढ़ रही है, लेकिन इनका चेहरा, इनकी कद काठी, पता नहीं काठी भी कुछ कम होती चली जा रही है, क्या हो रहा है ये कुछ समझ नहीं आ रहा। सकीना जी आपका क्या हो रहा है? मोहब्बतें बड़ी बदमाश होती हैं और ऐसी बातें करती रहती हैं।
ओह, आज स्टेज में पूछा जाएगा ये।
Anyway, so I am thankful to Sakina also and the entire team. और अब बहुत सारे लोगों के बारे में बात करूंगा, अभी तो सिर्फ मैं बुलाना चाहूँगा। और हाँ, उत्कर्ष बाबू जो कि मेरे सुपुत्र हैं, जिनको कि, अ, हाँ वही कहना चाहूँगा ये, अ, तो इनके बारे में ये कहना चाहूँगा कि जब ये छोटा सा छः साल का बच्चा था, मुझे लगता है दुनिया की पहली फिल्म है जिसने बचपन किया उसी ने बड़ा किया। तो जब ये पाँच साल का था तो बच्चा नहीं मिल रहा था, तो ये सकीना जी आती थी घर पे, डिस्कशन चलते थे, तो ये मेरे पीछे पड़ गई कि उत्कर्ष को लो, और ये तो पढ़ाई लिखाई में इसका दिमाग था, इसको एक्टिंग में ले आई, ये, ये क्रेडिट इनको ही जाता है। तो
और प्रोड्यूसर, और प्रोड्यूसर का भी जाता है, बजट भी थोड़ा होता है ना कोई चीज यार लाइफ में, बोलते नहीं है ये लोग ना, डायरेक्टर प्रोड्यूसर लोग है ना। <laughs>
तो एनीवे मैं सबसे पहले बुलाना चाहूँगा शारिक पटेल साहब को।
शारिक साहब के लिए एक बार जोरदार ताली चाहिए, चीफ बिजनेस ऑफिसर जी की ओर से। शारिक भाई, इतनी सारी यादें, इतनी सारी बातें, बड़ी देर हुई मेहरबान आते आते, 22 साल लग गए। तो जब आपके जहन में जब पूरी टीम मिली, क्या हुआ, कैसे हुआ, कैसे फिल्म बन पाई?
अ, पहले तो आप सबको, अ, आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप है ना इतनी बारिश में पूरा, मतलब हम लोग यहाँ पर इतने बार आते हैं ट्रेलर लॉन्च के लिए या कोई फंक्शन के लिए, पहले बार मैं देख रहा हूँ कि पूरा हॉल एकदम चकाचक भरा हुआ है। पता नहीं लोग कितने कितने घंटे लगे, हमें अंधेरी वेस्ट से यहाँ पर आने में घंटा भर लग गया। Thank you everyone for coming, it's really from the bottom of our hearts, बहुत बहुत शुक्रिया। अ, जी हाँ, 22 साल लग गए। ये जो जी की पहली पिक्चर थी, अ, जो 2001 में आई थी, उस वक्त, अ, अ, सुभाष जी और उस वक्त जो नितिन केनी साहब जो विजनरीज थे, उस वक्त, अ, शर्मा जी की, के विजन को बैक किया। अ, Gadar turned out to be the biggest blockbuster, uh, in the history of, of cinema, say in the top 10. Uh, और जैसे शर्मा जी ने कहा कि जब 3 साल पहले ये कहानी, uh, उन्होंने मुझे सुनाई, uh, लिटरली 5 मिनट में वो इमोशन you know समझ में आ गया। एंड शर्मा जी ने कहा कि ये मेरी लाइफ की सबसे बड़ी चुनौती भी होगी और सबसे बड़ी फिल्म भी होगी।
बिल्कुल।
And we back the vision and visuals आपने देखे हैं, गाने जो ऑलरेडी uh, एक जो पुराना गाना था वो तो सुपरहिट था ही था, नया गाना जो फैंटास्टिक खैरियत, uh, सैयद साहब, मिथुन, फैंटास्टिक वर्क। और आज, आज ट्रेलर है तो हम सब uh, दुख दुखी है। Just so that you all know, ये जो ट्रेलर आप देख रहे हैं, कहाँ नीरज, सिक्सटीन्थ वर्जन है।
<laughs>
अगर आप चाहें हम आपको फर्स्ट टू फिफ्टीन भी दिखा सकते हैं, मगर सिक्सटीन्थ वर्जन है ये फाइनल जो, जो अब, जो अब हुआ है।
क्या बात है, चलिए आइए ट्रेलर देखते हैं।
लोग परेशान थे कि ट्रेलर कब आ रहा है, कब आ रहा है, क्योंकि 15-16 वर्जन बने और कैनी साहब, सॉरी कैनी साहब <laughs> शारिक साहब, कैनी साहब की भी याद आ रही है, काश आज वो आते तो अच्छा होता।
हाँ हाँ,
तो लगे ही रहे, ये सब हम दिखाते थे, करते थे, ये भी अपने सजेशन देते थे। तो फाइनली हम कहीं करीब पहुंचे हैं जो आपको बहुत आनंद आएगा, इसमें बहुत अच्छा लगेगा। हाँ जी, आगे
क्या बात है, आइए देखते हैं। ऑलराइट, ट्रेलर देखते हैं, उसके बाद और बातें करेंगे, ठीक है?
और बातें करेंगे।
ओके, बात है, एक बार तालियां हो जाएं जोरदार, जितने भी फैन क्लब यहाँ मौजूद हैं। और सनी पाजी, बताना चाहूंगा आपको कि पूरे हिंदुस्तान के कोने कोने से सब मीडिया के लोग यहाँ पर आए हुए हैं, पूरी दुनिया के लोग यहाँ एकत्रित हैं। वाकई बहुत गर्व और खुशी की बात है।
आप सबको ढेर सारा प्यार।
<laughs>
वो तो है, हिंदुस्तान की शान जरूर है और दामाद है पाकिस्तान का, भूलिएगा मत। <laughs>
सनी पाजी, ये देख रहा हूं मैं बड़े गौर से आप वो पंप को देख रहे थे, बड़े गौर से देख रहे थे, क्या कुछ होने वाला है फिर से?
पहले मैं आप सबको बहुत बहुत आपका thank you करना चाह रहा हूँ, क्योंकि आप लोग जैसे कहा कि I mean हो ही रही है बारिश, इतनी ढेर सारी बारिश हो रही है और इतने सारों को देखकर बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे पहले डर लग रहा था शायद आज कहीं कल ना हो जाए, <laughs> लेकिन मेरे को पता चला कि ढेर सारे लोग हिंदुस्तान के दूसरे दूसरे कोने से आए हैं, हमारे जर्नलिस्ट भाई सब लोग आए हुए हैं, तो thank you very much for coming here.
Sunny पाजी, जब पहली बार बताया गया, जब अनिल जी आपके पास आए, उन्होंने कहा कि आपके नम हो गई थी आंखें, वो कौन सा मोमेंट था जब आपको लगा कि ये मुझे फिल्म करनी ही चाहिए? और अनिल जी को, क्योंकि मुझे अच्छे से याद है अनिल जी कई बार आपको अलग-अलग तरीके से बोल चुके थे कि यार कुछ करना है, तो क्या हुआ वो, क्या मोमेंट था वो?
देखिए, गदर जो थी हम लोगों ने तो बनाई थी, लेकिन लोगों ने इसे गदर बना दिया था और ऐसी गदर बनाई कि उसके बाद आसमान पे उठा दिया। और हमेशा डर लगता है कि एक पिक्चर जो इतनी कंप्लीट फिल्म हो उसे फिर से छेड़ा जाए, तो इसलिए मैं डर बहुत रहा था। <laughs> लेकिन जब शर्मा जी ने मुझे कहानी सुनाई तो खैर वो गदर गदर थी, अभी उम्मीद करता हूँ ये गदर भी एक तरह से गदर बने। और ये तभी होगा जब आप लोगों को फिल्म पसंद आएगी, और मुझे पूरा यकीन है कि आपको ये फिल्म पसंद आएगी। जिस तरह से आप लोग रिएक्ट कर रहे हैं, जिस तरह से इसका पूरा माहौल बना हुआ है पूरे देश में नहीं पूरी दुनिया में, जहाँ जहाँ हमारे लोग हैं। और बस यही चाहूँगा कि ये भी जैसे गदर आपको छुई थी, ये भी आपके दिलों को छुए और जोश भर दे अपने परिवार के लिए, देश के लिए, because सबसे बड़ी ताकत एक प्यार ही होती है और प्यार से बड़ी ताकत कुछ नहीं है।
क्या बात है। अमीषा, 22 साल के बाद आप तो वैसी की वैसी हैं जैसे अनिल शर्मा जी बता रहे थे, है ना, उत्कर्ष जी के बारे में बताया गया, तो क्या-क्या चेंजेस था, क्योंकि वो कहानी अलग थी, ये कहानी कुछ अलग होने वाली है, तो क्या-क्या अंतर आ गया है?
एक्चुअली जो सवालें की गई थी मुझे जब मैंने ये फिल्म करने के लिए एक्सेप्ट किया था, पहले तो शुक्रिया था सबका। सभी ने ऑलरेडी कह दिया कि आप लोग इतने बारिश में देश के कोने-कोने से आए हो। मैं पहले तो कहना चाहूँगी कि सबसे बड़ा thank you to the most fabulous best co-star of mine Sunny ji, जिनके साथ अगर मुझे कहा जाए कि आप स्कूल के नाटक में हम स्टेज पे पौधे बनते थे ना, तो वो पौधे बन के भी रहो तो मैं हो जाऊंगी।
जी। जी जी,
बट अनिल जी जब, जब ने मुझे पहली गदर की कहानी सुनाई थी, जब नितिन कैनी ने मुझे अप्रोच किया था, अ, तब बहुत से लोगों ने, और मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगी, लेकिन बहुत जाने मानी हस्तियाँ थी फिल्म इंडस्ट्री के, बहुत बड़े लोग थे, बहुत बड़े जाने माने हस्तियाँ, सब ने कहा कि आप ये कैसे रोल करोगे और क्यों करोगे। सलमान खान के साथ मैं फिल्म कर रही थी, कॉलेज लड़की थी। अजय देवगन के साथ फिल्म कर रही थी, वो मेरे प्रोफेसर थे, मैं स्टूडेंट थी, वहाँ भी कॉलेज स्टूडेंट थी। ऋतिक के साथ दो-दो फिल्में कर रही थी, कहो ना प्यार है और आप मुझे लगने लगे, मैं कॉलेज स्टूडेंट थी। तो जब यहाँ मुझे ये सब्जेक्ट नरेशन करा गया, किया था और कहो ना प्यार है रिलीज़ नहीं हुई थी, तो सबने कहा कि आप तो माँ का रोल कर, कर ही नहीं पाओगे। तो मुझे चैलेंजेस बहुत अच्छे लगते हैं, इंस्टेड ऑफ गेटिंग रिजेक्टेड मैं एक चैलेंज को, एक चुनौती को out of my comfort zone जाके अपनाना चाहती हूँ। And I had faith because I knew कि मेरे डायरेक्टर जो है, ही is brilliant, and इतनी खूबसूरत प्रेम कहानी, शायद ना कभी लिखी थी और ना लिखेंगे कोई भी, तो मुझे हाँ करना ही था। यस, बहुत मुश्किल था, लेकिन अनिल जी पेशेंटली मेरे साथ बैठते थे लुक पे, हर चीज़ पे, कि तब मैं कैसे थोड़ी मैच्योर कॉलेज स्टूडेंट नहीं लगूं, थोड़ी एक माँ का रोल जैसे मैं लग जाऊं एक माँ। उन्होंने छः महीने मेरे साथ लगातार डायलॉग्स पे, लुक पे, दिन रात हम लोग बारह-बारह घंटे बैठते थे। और लोगों ने गदर के आने के पहले गदर को गटर कहा था, और ये दिल को मुझे बहुत छू गई थी ये बात, और मैंने बोला डिजेक्शन नहीं, ये मैं ज़्यादा मेहनत करूँगी।
हैं? जी।
जब gadar 2 की बात आई तो फिर से वही सवाल उठे कि dude, have you seen yourself on Instagram? You know, lazy लम्हे की लड़की अब कैसे गदर करेगी? How will she play a mother of a 20 plus year boy? मैंने बोला फिर से वही सेम सवाल, फिर से वही चुनौती, मुझे करना ही है। Again thanks to my director, my fabulous makeup team, Jaiwan ji, Pooja ji and Rocky who worked on my costumes. हम बीस-बीस घंटे लुक टेस्ट करते रहे और हम तस्वीरें भेजते थे अनिल जी को। और कुछ दिनों बाद जब हम सफल रहे मुझे थोड़ा सा और मचौ दिखाने के लिए फिल्म में, I got the most beautiful message from Anil ji saying, my precious Sakina is back.
वाह, क्या बात है।
So, but the most important person in all of all this is Mr. Shariq Patel, क्योंकि ये सब मुमकिन नहीं होता अगर उन्होंने फेथ नहीं रखा होता कि 22 साल बाद भी उनमें हिम्मत थी कि एक जनरेशन जा चुका है, एक नई जनरेशन आ चुकी है, और उनके सामने ये आइकॉनिक फिल्म को प्रेजेंट करने के लिए हिम्मत, courage, balls if I may say so, is only and one only Mr. Shariq Patel. And he has a fabulous team of people, Neeraj, Nishit, Kabir, all of them. उन्होंने इतनी मेहनत की है और आज उनकी वजह से we're standing here. आप मुझे पूछ रहे हो कैसा लग रहा है, एक्चुअली जैसे सनी जी के आंसू निकले हैं तो मेरे भी निकल रहे हैं, बस मैं थोड़ा सा स्कैर्ड हूँ, मेकअप खराब हो जाएगा। <laughs> तो
नहीं, पर अनिल शर्मा जी की आप इतनी तारीफ कर रही हैं लगातार और हर बात, तो एक ऐसी बात बताइए यूनिक जो किसी को नहीं मालूम है, जो फिल्म सेट में आपने महसूस की, वो कमाल की बात।
ये बिना साबुन के हाथ धोते रहते हैं, मैं बताऊँ कैसे? अरे अमीषा जी देखिए सकीना मैडम, और ये करते रहते। <laughs> और करते रहते। और ये उनका तकिया कलाम है।
अच्छा।
और इस बारी पालमपुर में जब हम लोग पहले स्केड्यूल में शूटिंग कर रहे थे तो उनको बड़ा फॉग का पसंद है, तो कट टेक ओके ये करो वो करो, सुनने ही नहीं मिलता, फॉग फॉग फॉग। और उसके बावजूद बोलते थे मैं वीएफएक्स में और फॉग, फॉग ऐड करूँगा। <laughs> तो लेकिन, uh, he is a perfectionist. हमारे बीच में बाप बेटी का रिश्ता है, हम बहुत फाइट करते हैं।
क्यों?
बस ये मुझे नाराज़ करते रहते और मैं इनसे फाइट करती रहती हूँ।
ये गलत नहीं, ये नहीं, ये मत करा करिए आप।
मैं इंस्टाग्राम पे ब्लॉक करती हूँ, उनको व्हाट्सएप पे ब्लॉक करती हूँ, फिर अनब्लॉक करती हूँ। ये हमारा रिश्ता है। And the most beautiful part is कि, uh, उत्कर्ष को फिल्म में मैं लाई थी और मैं हमेशा अनिल जी को बोलती हूँ कि आपके दोनों बच्चे इतने खूबसूरत हैं कि अगर सकीना और तारा की बेटी भी होती तो आप अपनी बेटी दे दीजिए मुझे। <laughs> तो Utkarsh is a really lovely boy.
<laughs>
I have to बताना चाह रही हूँ कि ये एक फैमिली फिल्म है और बस मैं दो मिनट लूँगी क्योंकि मुझे बकबक करने की आदत है। Um, एक बहुत हसीन हादसा हुआ था जब गदर 2 प्लान नहीं हुई थी। हमारे ऑफिस में एक कास्टिंग एजेंट आए थे और उन्होंने एक बहुत गुड लुकिंग लड़के की तस्वीर मेरे बिजनेस पार्टनर कुणाल जी जो बैठे, मेरे बेस्ट फ्रेंड, उनके सामने और मेरे सामने एक तस्वीर रख दी थी और मेरी तस्वीर उनके साथ, और बोले मैम यहाँ यहाँ से एक प्रोड्यूसर है और ये लड़के के साथ आपको कास्ट करना चाह रहे। तो दस मिनट में ये तस्वीर देख रही हूँ, मैं बोल रही हूँ लड़का तो बहुत खूबसूरत है लेकिन इसका नाम क्या है? बोले उत्कर्ष शर्मा है। मैं बोला हाय राम, ये तो मेरा बेटा है। <laughs> तो हम लोग की ट्यूनिंग ही ऐसी है, हम लोग सेट पे भी एक फ्रेंड्स की तरह रहते हैं। uh, हमें भी, हमारे बीच में भी माँ बेटे का रिश्ते के जैसे ही पंगे होते हैं, but that chemistry showing on screen. And जैसे तारा सकीना एक दूसरे की धड़कन है, दिलो दिमाग दूसरे के बगैर चलती नहीं है, दीवाने एक दूसरे के, हम अपने जीते के भी दीवाने हैं। And he is fabulous in the film, so make sure you all give him lots of love.
क्या बात है, है ना। दो नसीब, एक तो सुमन जी का आशीर्वाद इनके साथ बना हुआ है, इनकी धर्मपत्नी का, है ना, वो बहुत ज़रूरी इंपॉर्टेंट है लाइफ में।
जी, वो तो ट्रैफिक में फंसी हुई है, पहुंच ही नहीं पाई है।
सर आशीर्वाद पहुंच गया ना, नसीब समझो, <laughs> ये इंपॉर्टेंट है लाइफ में, आशीर्वाद पहुंच जाए बीवी का बस, है ना।
हाँ।
मुझे एक बात बताइए कि देखिए 22 साल पहले फिल्म आई थी, आज के नए यंगस्टर्स आ गए हैं, उनको कनेक्ट करना ये अपने आप में बहुत ही एक यूनिक काम हो गया है, क्योंकि उस कहानी को जो प्रेम कथा थी एक नई कहानी के रूप में लेके आना, ये कैसे आपने मैनेज किया?
हम्म। जी। हम्म, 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 हम्म। देखो क्या है, वक्त बदलता है लेकिन दिल वही रहता है।
जी।
अ, इंसान अंदर से वही रहता है। माता पिता माता पिता रहते हैं, पुत्र पुत्र रहता है, पत्नी पत्नी रहती है, इमोशन सेम रहते हैं। वक्त के साथ सिर्फ लिबास बदलता है और कुछ नहीं बदलता। थोड़ी सी टेक्निक, अ, शूट करने के तरीके बदल सकते हैं, लेकिन बाकी कुछ नहीं बदलता। तो गदर 2 जो थी, गदर 1 जो थी, तारा सकीना और जीते की कहानी थी और उस कहानी को, अ, आगे बढ़ाना था, सा-, तारा सकीना की उस कहानी को, उस परिवार की कहानी को। तो वो बहुत आसान था। आसान, अ, मतलब आसान आज लग रहा है मुझे, वैसे 22 साल लग गए कहानी खोजने में, लेकिन आज लग रहा है बहुत आसान था कि भाई तारा सकीना और उनका बेटा, उस कथा को हम कैसे आगे लेके जाएं।
जी।
और 22 साल इत्तेफाक से गुजर ही चुके थे, 20-22 साल गुजर ही चुके थे, तो वो अपने आप ही एक, अ, कहानी बन रही थी।
जी।
वो 1947 था, 1971 आ गया, तो बहुत सारी चीज़ें ख-, अ, जुड़ गई, जुड़ गई तो बन, बन गई। और क्या जो उसका इमोशन है, इमोशन कनेक्ट करता है, इसीलिए मुझे मालूम था कि इमोशन कनेक्ट करेगा। वक्त बदलने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुगल आज़म आज भी कमाल लगती है, गदर 1 अभी भी रिलीज़ की हम लोगों ने, देखो क्या इसी थिएटर में यहाँ मैंने इतनी तालियां सीटियां बनती पड़ी और सारे यंगस्टर्स देख रहे थे।
बिल्कुल, बिल्कुल,
तो ऐसा कुछ नहीं है, इमोशन सेम रहता है। गॉन विद द विंड आज भी कमाल है, गॉडफादर आज भी कमाल है, टाइटैनिक आज भी कमाल है। तो जो कमाल है सो कमाल है। गदर आज भी वैसी है, शोले आज भी वैसे ही है।
क्या बात है। और gadar 2 भी ऐसी रहने वाली है अगले 25 साल और।
जी बस पब्लिक का और आप सबका प्यार मोहब्बत चाहिए। हमने कोशिश की है, ट्रेलर तो आप लोगों ने देखा ही। वैसे कैसा लगा ट्रेलर आपको? मेरे को मैसेज आने शुरू हो गए यहाँ पे, देख रहा हूं मैं। तो बस आप लोगों जिंदाबाद रखे रहो हिंदु-, हिंदुस्तान को। बस पब्लिक भारत की जिंदाबाद है, जब तक तब तक हिंदुस्तान जिंदाबाद है।
<laughs> शारिक पटेल साहब इस समय हमारे साथ में है, प्लीज आइए, क्योंकि ये फिल्म बनाना बड़ी चीज होती है, लेकिन फिल्म के बाद उसको रिलीज करना, उसके साथ जो इकोनॉमिक्स जुड़ा होता है वो बहुत ही कमाल होता है।
अलका जी नमस्कार।
जी जी शारिक भाई, इस फिल्म के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बताइए थोड़ा सा। मतलब ये फिल्म इतनी बड़ी है कि अब पूरा हिंदुस्तान तो हिलने वाला ही है 11 तारीख को।
जी। जी हाँ, जी हाँ।
इसके बारे में बताइए थोड़ा, कहाँ कहाँ कैसे कैसे फिल्म रिलीज कर रहे हैं, क्या होने वाला है?
अरे, uh, we'll be in excess of 4,000, uh, screens, uh, across I think 60 countries, maybe even more. भूमिका यहाँ पर बैठी हुई है, वो I think, uh, 5,000, यहाँ पर बोली लग रही है 6,000, चलिए एक सौ, एक सौ देश।
5000।
<laughs> नहीं तो बहुत ही, अ, मतलब, अ, बहुत, अ, डिमांड, बहुत पुल है एट द ग्राउंड लेवल। अ, बहुत सारे single screen owners, I think lot of बहुत सारे सिंगल स्क्रीन्स लग रहा है वापस खुलेंगे थैंक्स टू, uh, गदर 2। तो, uh, टच वुड, फिंगर्स क्रॉस, बहुत ही, uh, बहुत ही डिमांड है, बहुत ही एंटिसिपेशन है। uh, भूमिका पिछले एक महीने से बोल रही है कि प्लीज़ ट्रेलर लाओ, ट्रेलर लाओ, मैं जल्दी और, और बेचूं उसको और ये करूँ। तो <laughs> लकली आज आ गया है, आज एकदम शुभ दिवस है, uh, कारगिल दिवस। तो, uh, आज के दिन से इफेक्टिवली हमारा, uh, कैंपेन फुल एकदम, एकदम, uh, फिफ्थ गियर में चला गया है।
जी जी बिल्कुल। मैं आपको बताना चाहूँगा कि शारिक भाई, आपकी फिल्म में एक ऐसा होनहार कलाकार जिसके बारे में हमेशा कहता हूं कि बहुत ही शांत रहता है, लेकिन उतना ही पोटेंशियल है और उतना ही अंदर से ज्वालामुखी है। शब्द याद रखिएगा, ज्वालामुखी पूरी तरह से मतलब। और मैं उसको एकदम बचपन से जानता हूं और पहली नौकरी मेरे साथ की थी उसने। <laughs> लेकिन उनका जो परफॉर्मेंस इसमें देखा हमने ट्रेलर में और मैंने कुछ देखे, मैं शूट में भी मौजूद था, लखनऊ में गया था, सनी बाजी वहाँ मौजूद हैं। इस कलाकार ने जो कमाल किया है, जितना तारीफ उतना कम है, तो मैं चाहूँगा कि उसको स्टेज में बुला ली जाए। उत्कर्ष शर्मा के लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए। आओ उत्कर्ष बाबू, एक बार जोरदार ताली चाहिए उत्कर्ष के लिए। इतना हम्बल, इतना सिंपल कैसे रह लेते हो यार ठाकुर?
गुरुजी गुरुजी गुरुजी।
<laughs> गुरु नहीं नहीं, पर उत्कर्ष की मैं इसलिए इतनी सारी बातें बोली मैंने, सीरियसली मैं कहता हूँ कि हिंदुस्तान में अब अगर कोई नेक्स्ट सुपरस्टार आने वाला है वो उत्कर्ष शर्मा होने वाला है। एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए। इतना हम्बल, इतना सिंपल होने के बावजूद भी आपने देखा होगा कि जो पोटेंशियल जो मैंने आज देखा, मैं पूरा अभी पहली बार देखा मैंने ट्रेलर, वाकई काबिल तारीफ है। उत्कर्ष, इतने बड़े-बड़े सुपरस्टार के साथ काम करना बहुत बड़ी बात है।
जी। जी जी,
अमीषा जी हैं, सनी बाजी हैं, तो यार एक बात बताओ, ये ऑफ स्क्रीन डैड और ऑन स्क्रीन डैड है ना, दो लोग यहाँ पे हैं, दोनों लेजेंड हैं, हैं?
हाँ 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 हाँ।
दोनों ने अपनी अपनी तरफ से ज्ञान दिया होगा, अपनी अपनी तरफ से बातें की होगी, तो इन दोनों के साथ काम करना कैसा लगा आपको?
<laughs> अ, दिल से कहूँ तो सबसे पहले तो मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप सब, अ, इतनी बारिश में, इतने टफ सिचुएशन में भी यहाँ पे मौजूद हैं।
नहीं, ईमानदारी से बताइए।
एंड, uh, जहाँ तक on screen father and off screen father की बात है तो भाई इनके जो डिस्कशन होते थे मैं इन दोनों को ही छोड़ देता था, क्योंकि आपसे ही सीखा है गुरुजी कि स्क्रिप्ट पे ध्यान दो, बाकी सबको मत सुनो। <laughs> So but, uh, of course Sunny sir के साथ काम करना मेरे लिए first of all is a big learning experience, because जब आपके सामने, मैं क्रिकेट की भाषा में समझाता हूँ, जब आपके सामने सचिन तेंदुलकर होता है तो आप, uh, थोड़े राहुल द्रविड़ की तरह भी खेल लो तो चलता है। <laughs> बट वो आपको राहुल द्रविड़ को भी सहवाग बना देते हैं।
बिल्कुल, आह
तो सनी सर की ये पावर है, उनका ये एक, अ, बहुत ही फादरली, अ, लव भी था मेरे लिए, जो ऑफ स्क्रीन भी वो मेरे को गाइड करते रहते थे। एंड अमीषा जी ऑल्सो, जब मेरी टांग टूटी हुई थी, डांस करना था अमीषा जी के साथ, अ, वो बार-बार, अ, इतना कंसर्न था उनका उस time, and, uh, she used to always motivate me कि so what, you give your best, give your best, give your best.
क्या बात।
तो, uh, I think दोनों का योगदान है ना। ऑफ स्क्रीन फादर को तो आप जानते ही हैं, वो तो, uh, वो तो 24/7 डायरेक्टर ही रहते हैं, तो हर टाइम कहते हैं focus on your scene, focus on your scene, focus on your scene, तो हम भाई फोकस ही कर रहे हैं, होपफुली सब फोकस में आ गया हो।
नहीं फिर भी यार कैसे ठीक थे ना सेट पे? हाँ।
<laughs>
<laughs> भाई फोकस में आया कि नहीं आया? एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए ट्रेलर के लिए।
और बता दूं अनिल जी, आप जैसे डायरेक्टर ने कितने सारे कलाकारों को, मतलब मैं अगर नाम लूँ तो इतनी सारी हीरोइनों को इंट्रोड्यूस किया आपने। मैं एक दिन लिस्ट देख रहा था, मैं रेडियो में बोलने जा रहा था, मैंने कहा जरा देखूं तो उसे आपने कितनी सारी, जैसे ऋषि कपूर साहब का रिकॉर्ड है, उन्होंने बहुत सारी हीरोइनों के साथ काम किया है पहली बार, आपने इसे बहुत सारी हीरोइनों के साथ पहली बार काम किया है। और इस बार जो आप हीरोइन लेके आए हैं, वाकई वो तो मतलब आपने देखी, खूबसूरती में देख लीजिए, परफॉर्मेंस में देख लीजिए। तो मैं चाहूँगा उनके बारे में कुछ बताएं और उन्हें स्टेज में बुलाएं।
अ, जब गदर 2 के लिए हम एक, अ, पाकिस्तानी एक लड़की हम सेलेक्ट कर रहे थे तो, अ, हमारे सामने बहुत बड़ा चैलेंज था। बहुत बड़ा चैलेंज ये था कि हम सकीना को वहाँ दिखा चुके थे पहली फिल्म में। अब सकीना जैसी लड़की तो संसार में दूसरी मिल नहीं सकती। ये जो अमीषा पटेल जी ने जो किया वो तो इम्पॉसिबल था। और मैं, अ, मैं 400-500 लड़कियां बेचारी आती रहीं, आती रहीं, आती रहीं और सब अच्छी थी, सब कुछ बहुत अच्छा था, लेकिन मैं सकीना ढूंढ रहा था, कहाँ मिलती मुझे, मिल ही नहीं सकती थी। फिर फाइनली, अ, अच्छा मैं शूटिंग कर रहा था पालमपुर में, वहाँ भी स्क्रीन टेस्ट चल रहे थे, वहाँ भी हो रहा था। फिर मुकेश छाबड़ा जी ने एक दिन एक, अ, बोला, एक पंजाबी लड़की है भेजता हूँ, आप सकीना ढूंढते रहोगे तो नहीं मिलेगी, लेकिन ये एक लड़की है जो मुस्लिम लगती है और पंजाबन है और पाकिस्तानी लगती है, बस इतना मैं आपको बता सकता हूँ जो लगेगी। तो, अ, ये आई मुझे मिलने, तो मैं इतना बिजी था, रात भर गाना चल रहा था, ये वो सब था। तो मैंने कहा, म, ये 2 दिन तक बेचारी रही और मैं इससे मिल भी नहीं पाया। सेट पे एक आध मिनट मिला, 5 मिनट मिला। इनकी माँ आती थी, ये आती थी, माँ के मैं एक्सप्रेशन देखता था, मुझे लगता था यार ये, अ, अभी गदर जैसी फिल्म के लिए आ रहे हैं तो उनकी एक्सपेक्टेशन बहुत बड़ी होगी होगी, पर मुझे समय नहीं मिल पा रहा था। तो फिर मैंने एक शाम हनीश को बोला, यार हनीश ये इनको जाना है, रात की फ़्लाइट है इनकी, अ, पालमपुर से निकलना है, और तू एक काम कर, उत्कर्ष को बोला तू एक, तू जाके एक ये वाला सीन है जरा इसके साथ कर ले, मोबाइल से शूट कर ले यार, अब मेरे को कोई ये देखता हूँ मैं क्या है, अ, मैं बम्बई जाके डिसीज़न लूँगा। तो उत्कर्ष भी बोला अरे अभी मैं बहुत थका हुआ हूँ, मेरे टांग में भी दर्द है, ये वो सब। मैंने कहा बेटा जा कर ले, अभी कोई फैमिली आई हुई है 2 दिन से तो अच्छा नहीं लगता, और मेरे भी उन दोनों पाँव में तकलीफ हो गई थी, कुछ हो ही गया था। तो मैंने कहा, वो मेरा फिजियोथेरेपिस्ट चल रहा था, तो ये उत्कर्ष बाबू गए और हनीश गए और इन्होंने एक सीन इस लड़की को दिया, उसी वक्त किया, उसी वक्त ये सीन करके आए, आ गए। मैंने पूछा भी नहीं। दूसरे दिन सुबह मैंने कहा यार वो बच्ची तो चली गई, लड़की तो चली गई, जरा उसका सीन दिखा मोबाइल पे। मैंने कहा है कैसी? बोले पापा परफॉर्मर अच्छी है। तो मैंने देखा ऐसे मोबाइल पे, मैंने कहा हाँ ये लड़की तो ठीक लग रही है, एक्टिंग ठीक लग रही है और ठीक है, इसको बॉम्बे में बुलाते हैं और देखते हैं। तो फिर इसका हमने, अ, मुझे चूँकि परफॉर्मर ये बहुत अच्छी लगी तो, और मुझे लगा नाक नक्शा एकदम वो, अ, लाहौरी लड़की लगेगी, तो मैंने फिर इनको बॉम्बे में बुलाया, इनका स्क्रीन टेस्ट लिया। तो, अ, मतलब ये लड़की जिसका मोबाइल मोबाइल से शूट हुई और गदर की स्क्रीन तक आ गई। ये लड़की है simrat kaur और मैं चाहूँगा इसे बुलाना।
क्या बात है, सिमरत के लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए। Ladies gentleman, first time introduce कर रहे हैं आप सभी के बीच में gadar 2 में। क्या बात है, आइए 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 आइए।
आइए
मैं शिवर कर रही हूँ।
ले कुछ बोलो।
सिमरत, थोड़ा हकीकत थोड़ा फसाना, कैसा लग रहा है?
पहले तो आप सभी को तहे दिल से मेरा नमस्ते। सॉरी मेरे को अ, ये मेरा डेब्यू है, मैं फर्स्ट टाइम स्टेज पे सबके साथ खड़ी हूँ और मैं इतना ही बोलूँगी कि मैं सबसे ज़्यादा खुशनसीब लड़की हूँ जिन्हें मैंने हमेशा दूर स्क्रीन पे देखा था, आज मैं उनके साथ स्टेज पे खड़ी हूँ, सनी सर और Ameesha ma'am. Thank you, thank you universe. And Anil sir के साथ फर्स्ट मूवी मिलना, I don't think so मेरे से ज़्यादा लकी कोई लड़की है इस दुनिया में, और मुझे gadar 2 जैसी मूवी में डेब्यू करने मिल रहा है। I just, I just thank the universe and that's it. मैं फिलहाल बहुत ज़्यादा नर्वस हूँ।
<laughs> Anil ji, पिछली बार अमरीश पुरी साहब थे,
That's it.
जी, जी जी
उनकी यादें अभी भी जुड़ी हुई हैं और जब भी मैं जी में देखता हूँ वो सीन, वो परफॉर्मेंस, माइंड ब्लोइंग।
जी
लेकिन एक कलाकार ऐसा आया इस फिल्म में जो अमरीश पुरी साहब की याद दिलाता और ऐसा लग रहा है कि ओ my God, ये क्या परफॉर्मर है।
हम्म।
उनके बारे में कुछ बताइए।
देखिए, ऐसा था कि ये अमरीश पुरी जी का रिप्लेसमेंट ढूंढना तो इम्पॉसिबल है। जैसे मैंने कहा सकीना नहीं हो सकती और अमरीश पुरी इम्पॉसिबल। अमरीश जी को तो मैं बहुत मिस कर रहा हूँ और होते तो ज़रूर इस फिल्म का वो हिस्सा होते। और पूरा हिंदुस्तान मुझसे पूछ रहा था, पू-, पूरे हिंदुस्तान ने मुझसे सिर्फ दो ही बातें पूछी, एक, अ, इस फिल्म का विलेन कौन होगा और दूसरा इस फिल्म का म्यूज़िक कैसा होगा, वो गदर 1 के म्यूज़िक से मैच कर पाएगा नहीं कर पाएगा।
बिल्कुल।
तो मैं बहुत ढूंढ रहा था, बहुत सारे ऐसे ही कहानी चल रही थी, पिक्चर शुरू होने को आ गई है, सब कुछ हो गया है, लेकिन, अ, करेक्टर नहीं मिल रहा है। साउथ से, बॉम्बे से, बाहर से, यहाँ से, सारे हिंदुस्तान से कितने स्क्रीन टेस्ट आए, कितने लिए, और, अ, बस नहीं हो पा रहा था। तो सनी सर ने मुझे और रवि वर्मा को मनाली बुलाया था, हम लोग कुछ डिस्कशन कर रहे थे। देखिए चीज़ें घटती कैसी हैं, मैं तो सोचता हूँ ईश्वर नियति रखता है किसी के लिए। तो सनी सर भी मुझे बोल रहे थे कि अनिल जी, शर्मा जी, जब तक ये, ये करेक्टर नहीं हो जाए तब तक नहीं है, ये है वो है। ये हमेशा ओवर कंसर्न होते हैं sunny deol साहब, जिनका काम है, नाम है। तो <laughs> अब वहाँ से मैं जब आ रहा था तो रवि वर्मा जी के साथ मैं गाड़ी में आ रहा था। रवि वर्मा को मैं बोल रहा था यार बड़ा मुश्किल हो गई है यार, नेगेटिव करेक्टर नहीं मिला, फिल्म की डेटें हो गई है, क्या करूं कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो उन्होंने मुझे एक वीडियो दिखाया, एक वीडियो दिखाया साउथ की फिल्म का, और वो कुछ उसमें पंडित वंडित बने हुए थे। तो मुझे वो सीन बड़ा अच्छा लगा। मैंने कहा ये बंदा है कौन? बोले उसी वक्त इन बंदे से फ़ोन पे बात करा दी। मैंने कहा कल तुम आके मिलो, मैं सुबह पहुंच रहा हूँ बॉम्बे, कल आके मिलो, कल आके मिलो। और मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर मैंने सनी सर से इनकी मीटिंग कराई। सनी सर ने भी मुझसे कहा कि हाँ ये हिंदी भाषा तो इनको बहुत अच्छी आती है, शर्मा जी आप ज़रा टेस्ट वगैरह ले लो। फिर टेस्ट वगैरह इनका किया, फिर सनी सर के पास भी भेजा। तो वो बंदे हैं मनीष जी, तो आप कृपया आइए ऊपर।
एक बार जोरदार ताली चाहिए मनीष के लिए। What a performer. मैं शूट में मौजूद था, लखनऊ में भी था और मैंने पूरी स्क्रिप्ट भी सुनी थी, नरेशन भी देखा, उसके बाद जितने भी सीन्स देखे कमाल है, क्या बात है।
अरे अरे sir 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 sir, Chanakya का जिसने रोल किया हो उसको ये शोभा नहीं देता।
Manish भाई एक बात बताओ, मनीष भाई एक बात बताओ, कितना प्रेशर था? और दूसरी बात है कि आपने कभी सोचा था कि उसी शूज़ में पैर डालने हैं जहां पर लोग देख चुके हैं एक बार इतने बड़े लेजेंड को?
ये बहुत मुश्किल था। मेरा सौभाग्य है, मेरा स- मतलब मैं बता नहीं सकता कि मैं इनसे मिला, सर से मिला और अ, मेरे बड़ों से आशीर्वाद से मुझे ये रोल मिला। रही बात अमरीश जी की, तो सर मैं आपको एक बात बताता हूँ, एक नहीं मेरे जैसे सौ एक्टर भी जन्म ले लेंगे ना तो उन तक पहुंच नहीं सकते। ये मेरा गुड लक है कि मैं इसमें एक एक इतनी बड़ी आइकॉनिक फिल्म में काम कर रहा हूँ, जो ये डर आज भी आप मेरे चेहरे पर देख रहे होंगे, तो ये सर हैं और सनी सर हैं, इनके गाइडेंस में इतना आसान होता चला गया कि मुझे पता ही नहीं चला कि मैं क्या काम कर गया। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं काम कर गया। अब जैसे आपने मुझे हमेशा प्यार दिया है, मुझे उम्मीद है कि इस बार भी देंगे।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट प्यार देंगे। एक बार जोर ताली होनी चाहिए, हाथ ऊपर करके।
Thank you so much, thank you so much.
और अब मैं बुलाने जा रहा हूं स्टेज पर, हाँ थोड़ा जल्दी करना है ना, जी जी आदेश आया है, थोड़ा जल्दी करना है, बारिश हो रही है
गौरव चोपड़ा जी हैं, मिथुन जी को बुलाया जाए,
जी। मिथुन जी को बुलाया जाए, एक बार जोरदार ताली चाहिए मिथुन जी के लिए जिन्होंने इसका म्यूजिक दिया है। मुझे अच्छे से याद है कि जब म्यूजिक की बात चल रही थी, मैं थोड़ा शॉर्ट में फटाफट बताता हूं आप लोगों को।
आ, कादरी साहब को बुलाया जाए।
अरे बिल्कुल।
इनका, इनका गाना तो आग लगा रहा है भारत में।
<laughs>
खैरियत।
अलका जी इस समय हमारे साथ में, अलका जी प्लीज।
अलका जी आप आइए प्लीज,
अरे तो ऊपर है मंच है, चिंता मत कीजिए, आपने एकदम बालकनी में बैठाएंगे आपको।
मंच बहुत बड़ा है, आइए
आइए आइए आइए।
आइए सर, आइए आइए गौरव जी आप भी आइए।
आदित्य नारायण जी भी इस समय हमारे साथ में। आदित्य जी आइए आइए आइए, आ जाओ आ जाओ, <laughs>
आजा भाई आदित्य, आजा। अरे भाई आदित्य मैं,
आइए। अनिल जी ऊपर आइए, आइए जरा बालकनी में आइए, बालकनी में आइए,
आइए आइए, हाँ आइए,
आइए,
इनको आगे रखो, ये जो नए लोग आ गए हम, हम लोग पीछे जाते।
हाँ आइए जी जी बिल्कुल।
हाँ जी,
और कोई बचा जो दिख नहीं रहा हो यहां से?
टीनू जी हैं, सबीना है, श्याम जी हैं, लव कुश है, आप आइए आप सब लोग हैं?
या तो मिथुन बहुत कमाल, एक बार जोरदार ताली चाहिए। कांग्रेचुलेशंस भाई, बधाई हो, बधाई हो, क्या बात है।
हाँ जी
मिथुन इस म्यूजिक के बारे में बताइए, क्योंकि हम मुझे याद है कि हम लोग जब घर में सिटिंग में बैठते थे तो अधिकतर ये चर्चा होती थी कौन सा ऐसा यंग म्यूजिक डायरेक्टर है जो इस पूरी फिल्म को, इतनी पुरानी आइकॉनिक फिल्म को जस्टिफाई कर सके, तो आपको चुना गया।
हैं? आइए प्लीज, आइए आइए प्लीज।
इस, इस फिल्म के गानों के बारे में बताइए।
इम्तिहान कहाँ है भाई? ये देखिए दरमियान सिंह का भतीजा।
ऊपर आओ, ऊपर बालकनी में जाओ सब लोग, भाई लोग। या मिथुन,
आइए आइए, अरे अरे ऐसा मत करो भाई, आदित्य बहुत बढ़िया लगा तेरा गाना मैंने।
हाँ भाई, या
आप सभी को नमस्कार। मुझे जब मेरी पहली मीटिंग हुई अनिल जी के साथ में, देखिए एज अ कंपोज़र, एक संगीतकार होने के नाते आज आजकल जो ब्रीफ दिया जाता है वो होता है कि रील के अंदर जो है गाना बैठ जाना चाहिए।
जी जी।
तो ये बिल्कुल क्रिएटिविटी के विपरीत है। तो मुझे इस बात की बहुत खुशी हुई जब मैं अनिल जी से मिला, उन्होंने मुझसे हुक लाइन नहीं मांगी, उन्होंने मुझसे ट्रेंडिंग, आजकल जो वर्ड है, हम जब रियाज करते थे कभी तो हमने ट्रेंड सुना भी नहीं ये क्या होता है, पर मुझसे अनिल जी ने ट्रेंडिंग नहीं मांगा, उन्होंने मुझसे इंस्टाग्राम फ्रेंडली म्यूजिक नहीं मांगा, उन्होंने मुझे कहा कि मुझे गदर 2 के लिए आत्मा चाहिए।
जी, क्या बात
तो ये जो एक, एक दर्शन था ये बहुत बड़ा था। और मैं ख़ास रूप से एक्नॉलेज करना चाहूँगा अलका जी को और उदित जी को, क्योंकि मुझे लगता है कि इनके बिना गदर 2 का संगीत अधूरा होता।
हो। इसमें दो गाने तो हम लोग देख रहे हैं भाई, और बहुत ही कमाल के नए तरीके से, नए अंदाज में पेश किया है।
जी
मैं चाहूँगा कि आपके आर्टिस्ट तो हैं यहाँ पर, मैं चाहूँगा कि थोड़े से आपका आदेश हो तो थोड़ा सा गुनगुना दें।
बिल्कुल, आदित्य यहाँ पर है।
आदित्य है, आदित्य आइए, माइक्रोफोन ले। आदित्य के लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए।
हेलो, नमस्ते, गुड इवनिंग.
एक बहुत यूनिक चीज़ हमने की है।
आदित्य ने अभी गाया है मैं निकला, उदित जी और आदित्य जी दोनों ने गाया हुआ है।
तो हो जाए सर दो लाइंस। आप लोगों को भी गाना है साथ में।
यस यस यस,
मैं निकला ओ गड्डी लेके, मैं निकला ओ गड्डी लेके, ओ रस्ते पर ओ सड़क पे एक मोड़ आया, मैं उथे दिल छोड़ आया। एक मोड़ आया, मैं उथे दिल छोड़ आया। और रब जाने कब गुजरा अमृतसर, ओ कब जाने लाहौर आया, मैं उथे दिल छोड़ आया। ओ एक मोड़ आया, मैं उथे दिल छोड़ आया।
क्या बात है, गिव अ बिग हैंड, जोरदार तालियां आदित्य के लिए। कमाल है मेरा भाई।
Thank you sir, thank
मिथुन, दूसरा गाना कौन सा है जो कलाकार यहाँ मौजूद हैं?
I think.
अरे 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 थोड़ा सा, अरे थोड़ा सा एक लाइन तो गाना पड़ेगा। ओए होए, उदित जी के बिना नहीं गाएंगी।
you. ओ हो हो,
हाँ नहीं, उनके अपना बेटवा भेजे हैं, अपना बेटवा भेजे हैं। हाँ, बेटवा से नहीं चलेगा।
बेटवा से नहीं चलेगा उनको, नहीं नहीं, उनको पापा ही चाहिए।
हाँ हाँ, बापा ही चाहिए। <laughs> अलका जी, अलका जी थोड़ा सा गुनगुना तो दीजिए। अरे एक मिथुन दे, एक थोड़ा सा हो जाए, वरना देखिए फिर मैं गा दूंगा, प्रॉब्लम हो जाएगी।
उड़ जा काले कावां तेरे मुंह विच खंड पावां, ले जा तू संदेशा मेरा मैं सदके जावां।
बागों में फिर झूले पड़ गए, पक गया मिठियां अंबियां, ये छोटी सी जिंदगी ते रातां लंबियां लंबियां।
वे घर आजा परदेसी के तेरी मेरी एक जिंदड़ी, वे घर आजा परदेसी के तेरी मेरी एक जिंदड़ी।
ओ घर आजा परदेसी, के तेरी मेरी एक जिंदड़ी। ओ घर आजा परदेसी, के तेरी मेरी एक जिंदड़ी।
क्या बात है, गिव अ बिग हैंड, जोरदार तालियां होनी चाहिए। अच्छा स्टेज बहुत भारी हो रहा है ना, हाँ ठीक, खाली करवा रहे हैं, चिंता मत करो। अच्छा भाई एक ग्रुप फोटो लेंगे सर, एक ग्रुप फोटो, एक ग्रुप फोटो, हाँ ग्रुप फोटो, ग्रुप फोटो। सारे मीडिया से क्वेश्चंस आए हैं, मैं इनसे भी ले सकता हूँ डायरेक्टली, और मेरे पास बहुत सारे लोगों ने भेजे भी हैं, तो ये क्वेश्चन हम लोग फटाफट ले लेते हैं। आ, लोगों का कहना है कि जो गदर 1 और गदर 2 में जब फिल्म देख के निकलेंगे तो हमने जो 1 का हमने जो इतना दारोमदार देखा था, 2 में वो क्या रिएक्शन होगा जब हम पर्दे से निकल के बाहर आएंगे, वो क्या चीज महसूस करेंगे जो हमारे दिल में, हमारे दिमाग में बसी रह जाएगी।
जब गदर वन लगी थी तभी मुझे नहीं पता था। <laughs> तो अब मैं कैसे बता सकता हूँ। उस वक्त भी हमने पिक्चर की थी बस सच्चाई के साथ और पूरी लगन के साथ। बाद में जैसे कहा गया, जैसे मैं कहता हूँ हमेशा, लोगों ने उसे गदर बना दिया, उनके दिल को छू गई। बस यही उम्मीद करता हूँ कि इस फिल्म के साथ भी वो हो।
क्या बात है। सिमरन सिंह डीएनएस से पूछती हैं, अनिल जी आपके लिए है कि कॉन्सेप्शन जो आपने एक सोचा होगा, कॉन्सेप्ट होता है एक चीज का, पहले और टू में क्या डिफरेंस है?
हाँ, पहले जो है वो आ, इनकी कथा है, इनिशियल डेज की कथा, तारा की, सकीना की, और सेकंड उनके परिवार की, और सेकंड जो कहानी है इनके आगे की, इनके 20 साल के बाद इनकी ज़िंदगी में क्या घटा। तो ये एक तारा सकीना के परिवार की कहानी है जो इनकी ज़िंदगी में, तारा सिंह की ज़िंदगी में पहले क्या घटा और बाद में तारा सिंह और सकीना की ज़िंदगी में बाद में क्या घटा। तो एक पारिवारिक कथा है जो कि आगे बढ़ती चली जा रही है, समझे ना।
जी।
जैसे हम महाभारत की बात करें, रामायण की बात करें, तो वो कथा कंटिन्यूस चलती है। हम गेम्स ऑफ थ्रोन की बात करें तो कथा कंटिन्यूस चलती है, ऐसे ये कथा भी कंटिन्यूस चली है। गॉडफादर की बात करें तो कथा चलती चली जाती है उन किरदारों की। तो उन किरदारों की कथा है, और क्योंकि वो किरदार लोगों के दिलों में बैठे हुए हैं इसलिए लोग उनसे बहुत कनेक्ट करते हैं और उनके हंसने, बोलने, रोने में हर तरह से उनके साथ जुड़ जाते हैं।
सुमित ने कहा है कि जिस तरह से पहली गदर वन प्रेम कथा थी, तो गदर टू क्या है?
गदर टू भी पारिवारिक के प्रेम, परिवार के प्रेम की कथा है। वो पहले तारा सकीना की कथा थी, अभी परिवार के प्रेम की कथा है।
किंजल शाह अहमदाबाद मिरर से भेजा है उन्होंने कि सनी देओल से पूछना चाहती हैं कि जो अधिकतर लोग जो पहले फिल्म देख चुके हैं और इस फिल्म में वो कौन-कौन से मोमेंट आने वाले हैं जब <laughs> भारत देश प्राउड महसूस करेगा, क्या-क्या होने वाला है?
देखिए, फिल्म मुकम्मल एक होती है जिससे देखकर आदमी पूरा वो जोश के साथ निकलता है बाहर। कोई एक चीज़ नहीं होती, पूरे कैरेक्टर्स होते हैं जो उससे लेकर जाते हैं और हादसे ऐसे होते हैं जहाँ पर इंसान लड़ता है और फिर फतेह पाता है, तो उसके बाद एक बात बनती है। तो गदर में भी, हमारी टू में भी वैसा ही है। एंड में जाकर जिस तरह से एक सेटिस्फैक्शन मिलती है, तो मुझे पूरा यकीन है लोगों को बहुत पसंद आएगी।
क्या बात है। उत्कर्ष, उत्कर्ष शर्मा, आपके लिए क्वेश्चन है, किंजल शाह का ही है।
जी।
उन्होंने कहा कि आपके जीवन की शुरुआती, करियर की शुरुआत ये फिल्म है। अगर आप अपने जीवन में कौन सी दो चीजें ऐसी जो सीखी हैं करियर की शुरुआत में ये फिल्म करने के बाद सनी पाजी और अनिल जी के साथ में, वो क्या क्या चीजें, दो चीजें?
वेल, uh, सनी सर के साथ जो एक चीज़ सीखी है कि जब आप स्क्रीन पे, जब आप कैमरा के सामने उनके साथ होते हैं तो आपको एक्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है। वो ऐसा माहौल बना देते हैं कि अपने आप आदमी को अगर डर फील करना है तो डर फील कर लेता है, लव फील करना है तो लव फील कर लेता है। उनकी आंखों में देखिए आपको सब महसूस हो जाता है। तो it is, it is, that is what I, that is the same thing from the first to the second.
Okay, Sampita ABP digital से भेजी है sunny deol के लिए क्वेश्चन पूछा है उन्होंने। उन्होंने कहा कि ओटीटी का ज़माना चल रहा है, फिल्में रिलीज हो रही हैं और इतनी सारी फिल्में आती हैं, लेकिन ये लोगों के दिलों में गदर 1 दिलों में छाई हुई थी और अब जो आ रही gadar 2, लोगों ने आज टीजर ट्रेलर देखा है, टीजर पहले देख चुके हैं, तो ये जो पूरा इम्पैक्ट बनता है sunny deol की फिल्म से ही क्यों ऐसा लगता है कि यार यही हिंदुस्तान के लिए प्रतिनिधित्व कर रहा है?
नहीं, मेरे करके नहीं होता, ये कैरेक्टर्स होते हैं जो हम प्ले करते हैं। जैसे तारा सिंह जो है, मेरे को लगता है तारा सिंह एक ऐसा कैरेक्टर बन गया है जहाँ भी किसी को कुछ भी करना हो वो हमेशा तारा को देखता है, क्योंकि इस तारा की एक सिंप्लिसिटी है, ताका तारा की एक प्यारा है, प्यार है अपनी फैमिली के लिए, परिवार के लिए, और उसकी जो ताकत है जब कुछ भी आँच आ जाए परिवार के ऊपर तो फिर कोई चीज़ छोड़ता नहीं, सब फाड़ देता है। <laughs> जो, जो हर आदमी चाहता है।
बॉलीवुड बबल से रशिता शाहनी बोलती हैं कि गदर 1 ने तो बॉक्स ऑफिस पर तोड़ फोड़ कर दिया था, जबकि शुरुआती तौर पर जैसे इन्होंने कहा है गदर को दूसरा नाम दिया गया था, अमीषा ने कुछ समय पहले बताया, तो बॉक्स ऑफिस के हिसाब से gadar 2 के बारे में क्या सोचते हैं, क्या होगा सनी बाजी?
देखिए, आप मुझसे वही सवाल पूछी जा रहे हैं बार बार। मैं, मेरा यही हमेशा कहना होता है कि गदर जो बनी थी, लोगों ने गदर बनाई, मैं बस यही उम्मीद करता हूँ कि इससे भी वो गदर बनाए और पूरी उम्मीद है कि बन जाएगी। बाकी 11 तारीख को देखेंगे जिस तरह से, लेकिन जो एम्बियंस है, जिस तरह से लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं, मुझे लगता है वो ज़रूर उनको छुएगी, because already clips आ चुके हैं जिसके साथ वो कनेक्ट हो रहे हैं। हमारे गाने, हमारे इमोशंस, जो चीज़ें आ रही हैं, मिथुन ने म्यूज़िक इतना अच्छा दिया है, और भी गाने हैं जो बहुत, बहुत ही, बहुत ही अच्छे गाने हैं जो आगे आगे आके आप सुनेंगे। Because picture की ताकत हमेशा सिर्फ एक नहीं होती, लेकिन पूरी कहानी होती है, इमोशंस होते हैं, तो उसके साथ म्यूज़िक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है।
जी
और मेरे ख्याल से म्यूज़िक की वजह से पूरी चीज़ें जुड़ जाती हैं।
भाई लिख के दे दो मुझे यार, मैं सब पढ़ रहा हूँ इन लोगों के। ओके दैनिक,
हाँ जी, पूछिए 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 पूछिए। हाँ जी पूछिए।
जर्नलिस्ट ने कहा था पाकिस्तान की कि अगर मैं आपसे शादी कर लूं तो मेहर में मुझे कश्मीर चाहिए, तो उन्होंने कहा था कि मैं इसको एक्सेप्ट करता हूँ। No, but but it's it's very it's not controversy. तो अटल जी ने अटल जी ने कहा कि मैं बिल्कुल इसके लिए तैयार हूँ, लेकिन मुझे दहेज में पूरा पाकिस्तान चाहिए। तो आप इसको, अगर आपकी किसी फैन ने आपसे ये सवाल किया तो आप क्या जवाब देंगे?
लाहौर तो लेके जा ही रहे, बोल दिया था
देखिए, बात कुछ ले जाने की या ले, आ, लेने की और देने की बात नहीं होती। बात होती है कि एक इंसानियत की होती है। ये झगड़े नहीं होने चाहिए, दोनों तरफ उतना ही प्यार है। ये सियासी खेल होता है जो ये सब नफ़रतें पैदा करता है, और वही आप देखेंगे इस फिल्म में भी। जनता नहीं कोई चाहती कि एक दूसरे के साथ हम झगड़ें या लड़ें, because आखिर हैं तो सब इसी मिट्टी से।
में देश को अगर जरूरत पड़े कि किसी को लेके जाना है पाकिस्तान या पाकिस्तान से लाना है।
वो अनिल शर्मा को ले जाएंगे,
देखिए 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 जितने भी कैरेक्टर्स हम लोग प्ले करते हैं उसके अंदर हमारा हिस्सा ज़रूर होता है, तभी उसके अंदर जान भरी जाती है।
दोनों मिलके निपटा लेंगे।
तो जब कभी इस इस तरह की मुसीबत आए या कुछ ऐसी हो तो इंसान के अंदर ऐसे ऐसा खून अंदर जोश बढ़ जाता है कि आदमी कुछ भी कर सकता है।
दैनिक जागरण से
यही यही बात होनी चाहिए हर इंसान में।
अमीषा, अमीषा आपके लिए क्वेश्चन आया दैनिक जागरण से। ये कहते हैं कि 20 साल के बाद गदर देखने जा रहे हैं, लखनऊ की शूटिंग के दौरान बहुत बवाल हो गया, मतलब आपको देखने के लिए लोग बेताब हो गए थे, क्या हुआ था एग्जैक्टली बता दो अब आप।
मुझे भी याद नहीं है।
हाँ, झूठ बोल रही हैं।
पंप उखाड़ दिए थे।
<laughs> शूट इतना बढ़िया रहा।
<laughs>
इनके, इनके वैनिटी वैन में लोग घुस गए थे।
नहीं, एक्चुअली शूट रोकनी पड़ी थी। वैनिटी वैन को वो मार रहे थे, हम लोग एक सॉन्ग सीक्वेंस शूट कर रहे थे और uh, बहुत खूबसूरत सेटअप था पूरा और बहुत मेहनत से हमारे कोरियोग्राफर और अनिल जी ने सब शॉट लगाए थे और इतनी मेहनत की थी और नाइट शूटिंग थी। हालांकि ये ये भी नहीं था कि दिन में हम शूट कर रहे थे, लेकिन भीड़ इतनी आ गई थी और वो जाने को तैयार नहीं थी कि नहीं हम शूटिंग होने ही नहीं देंगे। जान पे आ गए थे और हमारे मेकअप वैन पे इतने खट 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 की अनिल जी ने कहा कि you know they going to throw stones if they don't see you, सिर्फ आ जाइए बाहर, हाथ वेव कर दीजिए और निकल जाइए अपने hotel.
<laughs>
So it was like that. और सिमिलर हादसा हुआ था अमृतसर में, उनको पता चला था कि सनी जी आ रहे हैं, तो वहाँ लाठी चार्जेस हुए थे, सब कुछ हुआ था। सनी जी को बस नेक्स्ट फ्लाइट वापस बॉम्बे जाना पड़ा था। सो गदर ने अंडर प्रोडक्शन भी बहुत गदर मचाई है।
<laughs> अनिल जी, मैं देखा था इस पर्दे पर तो मुझे महाभारत के कुछ चीजें, इसमें कुछ ग्लिम्स तो नजर नहीं आ रहे ना, अर्जुन के, अभिमन्यु के, ऐसा कुछ नहीं है ना?
अर्जुन अभिमन्यु जो भी है आप पर्दे पर देखिए ना, 11 अगस्त आ रहा है ना,
<laughs> अच्छा अच्छा, कितना घुमाते हैं डायरेक्टर लोग डायरेक्टर लोग ऐसा घुमा देते हैं ना, अभी क्या बोलूं यार।
इतनी जल्दी क्या है?
बेटा तुम्हारा क्वेश्चन पूछा, देखो कैसा घुमा दिया इन्होंने, क्या करूं मैं तो मीडिया का आदमी हूँ भाई, इधर तो यहाँ सिर्फ मैं ना बहुरूपिया बन के आता हूँ, मैं एंकरिंग करता हूँ, जबकि पूरी तरह से मीडिया का आदमी हूँ, उनके जो क्वेश्चन थे वो पूछ रहा था, तो भाई बता दीजिए ना, आपके वाकई कुछ है ऐसा?
हाँ ऐसा है, आप पर्दे पर देखिएगा। कथा तो मैं रामायण महाभारत से ही लेता हूँ। पिछली कथा भी रामायण ही थी कि राम को सीता को लेके आना है लंका से, और यहाँ भी देखिए क्या होता है।
क्या बात है। तो चलिए जी, एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए गदर के लिए। हिंदुस्तान जिंदाबाद के नारे लगेंगे और लगते रहे हैं और हमेशा लगे हैं। और वो कटोरा वाला सीन और भीख वाला सीन तो मैं भूल ही नहीं सकता हूँ, मेरे जहन में बस गया है। चलिए एक ग्रुप फोटो लेते हैं, उसके बाद आज की सभा यहीं समाप्त करेंगे।
और मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, मेरी जितनी भी टेक्नीशियंस हैं, जितनी भी टीम है मेरी, सफलता, निधि, जो भी सारे टेक्नीशियंस हैं, असिस्टेंट्स हैं, उन सब का बहुत बड़ा सहयोग है गदर को गदर बनाने के लिए। वो देखो निशित बाबू खड़े हुए हैं, उनका भी बड़ा सहयोग है। उन पर मैंने बहुत गुस्सा करता रहा हूँ, लेकिन अब डिस्कवर किया है कि वो अच्छे इंसान है, बढ़िया है। इधर हमारे सुमित बाबू हैं, उनके बारे में मुझे उल्टा सीधा, लेकिन अब सब डिस्कवर हो रहा है। उधर हमारी सब बैठे हुए हैं, भूमिका जी बैठे हैं
हाँ, और सब जानते हैं कि अनिल जी हमें सिर्फ 40 घंटा नॉन स्टॉप काम करवाते हैं, ये भी बात बता दूं मैं।
<laughs> तो वो उसी 40 घंटे की वजह से सब परेशान हो जाते हैं, लेकिन बाद में सब 40 नहीं 45 भी करते हैं मेरे साथ।
<laughs>
So I love my team. Sabina बैठी है, मास्टर जी बैठे हैं, दो दो मास्टर जी बैठे हुए हैं, और वो दाढ़ी वाले वो तो उनको मुझे हंसा हंसा के लोट पोट कर देते, 40-50 टेक से कम करते ही नहीं।
<laughs>
<laughs> और ये हमारे बैठे हुए हैं सब, तो इन सबको मेरा बहुत बहुत धन्यवाद, सारी यूनिट को, सारी टीम को। और तहे दिल से कहता हूँ, गदर अब नहीं बन सकती थी, और आज ट्रेलर भी कैसे आया है, कैसे खुदा जाने, बस उसका ईश्वरी मालिक है। बस पाँच साढ़े पाँच बजे सीसी मिला और कैसे करते करते आया है वो। मैं सारे अपने असिस्टेंट्स और सारे अपने रिकॉर्डर्स और सबको, मोंटी जी, सबको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ इसके लिए। Thank you very much.
तो इतना वादा करता है जी हाँ, अनुराग पांडे का वादा है कि 11 अगस्त को आप लोगों को मजा आने वाला है।
Qureshi मियाँ भी खड़े हैं, देखो
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। आइए ग्रुप फोटो लेंगे शारिक, एक ग्रुप फोटो, एक ग्रुप फोटो।
परमिंदर भी कहीं है, पता नहीं।
हाँ जी, माइक माइक।